तो हेलो गाइस, जैसा कि मैंने आप सभी से कहा था कि मैं शाम को अपने चैनल पर thumbnail का जो ट्यूटोरियल है उसको अपलोड करने वाला हूं, तो ये था ये thumbnail tutorial आप सभी के लिए मैंने ले आया है। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना। इस वीडियो में मैं आपको पूरा thumbnail का ट्यूटोरियल बताने वाला हूं और आसान भाषा में बोलूँ तो यार मैं आप सभी को thumbnail बनाना सिखाने वाला हूं, किस तरीके से आप thumbnail बना सकते हो, वो भी अपने मोबाइल से, वो भी एच डी क्वालिटी में, ठीक है। तो वीडियो को जब तक आप लास्ट तक नहीं देखोगे तब तक आपसे समझ में नहीं आएगा कि आपको किस तरीके से बनाना है। तो इसलिए एक एक पॉइंट देखना आपको बहुत ज़रूरी है। अगर आप एक एक पॉइंट देख लेते हो तो आप आसानी से thumbnail बनाना सीख जाओगे। तो उसके लिए सबसे पहले मोबाइल से ही हम thumbnail बनाएंगे और मैं भी मोबाइल से ही आपको बनाकर बताऊंगा भी, एक thumbnail बनाऊंगा तो आप उसको देखकर आप वैसे सीख सकते हो और सीख के बना सकते हो। तो सबसे पहले उसके लिए क्या करना होगा, उसके लिए आपको दो एप्लीकेशंस की ज़रूरत पड़ेगी। ध्यान से सुनिएगा गाइस, दो एप्लीकेशन, कोई एक नहीं, मैं आपको दो एप्लीकेशन बोल रहा हूँ। तो दो एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी जो कि आप प्ले स्टोर से ईजिली डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। अब उनका नाम मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले जो है वो है पिक्सल लैब। पिक्सल लैब के बारे में आप जानते होंगे, पिक्सल लैब से हम लोग एक से एक thumbnail बना सकते हैं, बट ज़रूरत होती है तो हमको सीखने की, अगर हम सीख जाते हैं तभी हम thumbnail को बना सकते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले ज़रूरत पड़ेगी आपको पिक्सल लैब की, और उसके बाद दूसरी ज़रूरत पड़ेगी वो है कैनवा एप्लीकेशन की। पहला पिक्सल लैब और दूसरा कैनवा। तो ये दोनों एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर में ईजिली अवेलेबल हैं, वहाँ पर आपको मिल जाएंगे, वहाँ से जाके आप लोग डाउनलोड कर लेना। जैसे ही आप इन दो एप्लीकेशन को डाउनलोड करोगे तो सबसे पहले मैं आपको पिक्सल लैब में बताऊंगा और उसके बाद उसी का आधा पार्ट, मतलब हम आधा thumbnail पिक्सल लैब में बनाएंगे और आधा thumbnail बनाएंगे कैनवा में, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक ही रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हो तो यार प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को जो है ऑल पर सेट कर लेना, जिससे आने वाली सारी वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले मिलता रहे। और गाइज़ मैं बहुत जल्दी अपने चैनल पर प्रमोशन स्टार्ट करने वाला हूँ, तो आप लोग मेरा जो टेलीग्राम ग्रुप है उसको ज्वाइन कर लेना, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। तो चलो फिर मोबाइल स्क्रीन पर मैं आपको बताऊंगा, तो मोबाइल स्क्रीन पर चलते हैं और उसके बाद देख लेते हैं कि किस तरीके से हम मैं आपको thumbnail बनाना सिखाने वाला हूं। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर। तो गाइस मैं आ गया हूँ अपने मोबाइल स्क्रीन पर और जैसे कि मैंने कहा था कि दो एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगा, तो चलो सबसे पहले मैं पिक्सल लैब एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ। जैसे ही मैं इस ऐप को ओपन करूँगा तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो मुझे इस न्यू टेक्स्ट को डिलीट करना है इस डिलीट वाले ऑप्शन से। तो चलो मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। डिलीट करने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर थ्री डॉट पर जाना है। इस थ्री डॉट पर जाने के बाद आपको यहाँ पर ये इमेज साइज़ का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इस इमेज साइज़ वाले ऑप्शन पर क्लिक करके इसको आपको YouTube thumbnail सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद इसको ओके कर लेना है। इतना करने के बाद आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे पहले इसका कलर चेंज करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो नीचे की ओर आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पर फोर्थ नंबर का ऑप्शन, इस फोर्थ वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको पहला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा कलर का। इस कलर वाले ऑप्शन पर हम एक बार क्लिक कर लेते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हो अगर हम इस कलर वाले ऑप्शन पर जाएंगे तो यहाँ पर एक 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 मतलब सिंगल कलर का thumbnail बनेगा, बट हमें ग्रेडियंट में कलर ग्रेडियंट कलर में बहुत सारे कलर्स को मिक्स करके हमें एक थंबनेल का जो बैकग्राउंड है वो सेलेक्ट करना है। तो उसके लिए सबसे पहले मुझे एक ग्रेडियंट पर जाना होगा और ग्रेडियंट पर जाने के बाद यहाँ पर आप प्लस वाला आइकन आप यहाँ पर देख रहे हो, इस प्लस वाले आइकन पर मुझे एक बार क्लिक करना है। तो चलो इस पर क्लिक कर लेते हैं। जैसे ही हम प्लस वाले आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर हमें दो एरो देखने को मिल जाएंगे, एक ये और एक ये। तो चलो पहले वाले एरो पर मैं इस पर क्लिक करना है, ठीक है, इस पर क्लिक करना है पहले एरो पर। पहले एरो पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो नीचे कलर का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, इस कलर वाले ऑप्शन पर हमें क्लिक करना है। तो चलिए मैं इसका कलर सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसका कलर मुझे कौन सा रखना है मैं पहले उसको सेलेक्ट कर लेता हूँ, आप अपने हिसाब से कोई भी कलर सेलेक्ट कर सकते हो। तो चलो मैंने इसका कलर यहाँ रख लिया है। अब इसको मैं यहाँ से एडजस्ट कर सकता हूँ, ठीक है, बट अभी मैं इसको एडजस्ट यहाँ पर रख लेता हूँ। अब उसके बाद यहाँ पर देख सकते हो ये पीछे जो एक और लास्ट में दिया है, इस वाले पर क्लिक करके इसका कलर भी मैं चेंज कर लेता हूँ। तो चलो मैं इसका कलर ये रख लेता हूँ। मैंने इसका कलर ये रख लिया। अब उसके बाद मैं प्लस वाले आइकन पर जाऊँगा तो मुझे एक और थर्ड एरो देखने को मिल गया। तो थर्ड एरो पर मैं कोई और सा एक और कलर ऐसा रख लेता हूँ जो इससे थोड़ा सा सिमिलर टाइप का हो और अच्छा भी लगे। चलो मैं इसको तीन कलर का इस तरीके से कर लेता हूँ। अब इसको मैं यहाँ से जो ये दिख रहा है आपको बॉल, इसको करके हम इसका कलर थोड़ा सा एडजस्ट कर सकते हैं। अब जिस तरीके से आपको एडजस्ट करना है तो वो आप कर सकते हैं, ठीक है। तो चलो मैं भी इसको कर लेता हूँ। चलो मैंने आपको इस तरीके से मैंने एडजस्ट कर लिया। अभी मैं आपको ट्यूटोरियल दे रहा हूँ इसलिए मैं आपको थोड़ा सा अच्छे से बता दे रहा हूँ, ठीक है। जैसे ही इस पर आप ओके करेंगे तो देख सकते हैं आपको कुछ इस तरीके का बैकग्राउंड देखने को मिल गया। अब उसके बाद यहाँ पर मुझे सबसे पहले अपना पिक लगाना है जो कि इमेज। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, इस प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है। प्लस वाले आइकन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर फ्रॉम गैलरी पर चला जाना है, फ्रॉम गैलरी पर, ठीक है। चलो मैं फ्रॉम गैलरी पर चला जाता हूँ। अब उसके बाद जो भी पिक आपको चाहिए वो आप यहाँ से अपना पिक्चर या फिर जो भी चाहिए वो लगा लेना। तो मैं यहाँ पर अपना इमेज लगाऊंगा तो इसलिए मैं अपने इमेज को निकाल लेता हूँ, ठीक है। तो चलो सबसे पहले मैं थोड़ा सा हाइड कर लूँगा अपनी प्राइवेसी के लिए। मुझे जो पिक चाहिए मैं आपको वो दिखा दूँगा। यहाँ पर मैं हाइड कर ले रहा हूँ। तो आप लोग भी तब तक क्या करो, आप लोग भी एक अच्छा सा कोई जो भी आपको बैकग्राउंड में चाहिए, मतलब थंबनेल में अपना इमेज चाहिए वो आप निकाल लो। तो चलो मैं भी थोड़ा सा जल्दी ढूंढ कर उसको निकाल लेता हूँ। कहाँ है कहाँ है, मुझे वो इमेज नहीं मिल रही है जो मैं यूज़ करने वाला हूँ। तो कहाँ है यार, चलो थोड़ा सा बस भाई लोग वीडियो को लास्ट तक देख लेना, ठीक है। मैंने इस इमेज को निकाल लिया है। अब इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो, इसको आपको यहाँ पर ओके कर देना है, ठीक है। तो चलो मैं इस ओके पर क्लिक कर देता हूँ। अब उसके बाद क्या करना है, इसको इसको मुझे यहाँ पर सेट कर लेना है, ठीक है। तो मैं चलो इसको मैं सेट कर लेता हूँ अपने हिसाब से, आ, मुझे कैसा अच्छा लगता है वैसे ही आप लोग भी कर सकते हो, ठीक है। तो मैं इसको ऐसे रखूँगा। चलो तो मैंने आपको दिखाने के लिए इसको इस तरीके से रख लिया है। अब उसके बाद क्या करना है, इस इमेज का हमें क्या करना है, शैडो वगैरह ऑन करना है। तो इसके लिए हमें यहाँ से जाना है स्ट्रोक पे। तो सबसे पहले मैं इसको स्ट्रोक को इनेबल कर लूँगा। अब मुझे किस तरह किस कलर का स्ट्रोक चाहिए वो मेरे ऊपर डिपेंड करता है। जब हम इसको ऐसे करेंगे तो ये इसका जो स्ट्रोक का साइज़ है, स्ट्रोक विड्थ, वो बढ़ेगा। तो मैं इसको दो नंबर पर रखूँगा, ठीक है। दो नंबर पर रखने के बाद इसका स्ट्रोक के बाद हमें शैडो को ऑन कर लेना है। शैडो को ऑन करने के बाद कुछ इस तरीके से हमारा थंबनेल दिखेगा। तो चलो मैं इसको बारह पर रख लेता हूँ, ठीक है। आप चाहो तो इसको कम या ज़्यादा कर सकते हो। मैंने इसको ग्यारह पर रख लिया, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पर हमको क्या करना है, इसको मुझे क्या, यहाँ पर आपको ये लास्ट वाले ऑप्शन पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो इस इमेज को मैं लॉक कर देता हूँ, जिससे अब ये ये हिलेगा नहीं, ठीक है। अब इसको कुछ भी छेड़छाड़ करेंगे तो ये यहाँ से हिलेगा नहीं, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पर मुझे प्लस वाले आइकन पर, प्लस के बाजू में जो आपको एक आइकन देखने को मिल रहा है, इस वाले आइकन पर आपको क्लिक कर देना है। तो चलो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। अब उसके बाद सेव एज इमेज पर जाना है और सेव एज इमेज पर जाने के बाद इसका जो कस्टम है, इस कस्टम को हमें क्या करना है, अल्ट्रा। तो इसको मैं यहाँ पर अल्ट्रा सेलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद सेव टू गैलरी कर लेता हूँ। इतना करने के बाद मैं सेव कर लेता हूँ। तो चलो इमेज सेव हो रही है, ठीक है। तो देख सकते हो उस इमेज सेव हो चुकी है। अब उसके बाद हमें क्या करना है, उसके बाद हमें अपने कैनवा एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। तो चलिए मैं अपने कैनवा एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ। अब थोड़ा सा बस आप लोग वेट करिए, क्योंकि यह कैनवा एप्लीकेशन थोड़ा सा लेट ओपन होता है, क्योंकि इसमें इंटरनेट की ज़रूरत होती है और इंटरनेट की स्पीड के ऊपर ये डिपेंड करता है। तो थोड़ा सा हम वेट कर लेते हैं, इसको ओपन हो जाने देते हैं और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि नेक्स्ट स्टेप हमें क्या करना है। तो चलो ये ओपन हो हो गया है, बस थोड़ा सा बस हम इसको टाइम देंगे। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, यहाँ पर हमें आप देख सकते हो, यहाँ पर आपको YouTube thumbnail का दिख रहा होगा। इस YouTube thumbnail पर मुझे एक बार क्लिक कर लेना है। जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर हमें बहुत सारे टेम्पलेट्स भी देखने को मिल जाएंगे, बट हमें ब्लैंक वाला सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए मैं ब्लैंक वाले को सेलेक्ट कर लेता हूँ।
मैंने ब्लैंक वाले को सिलेक्ट कर लिया है। अब सिलेक्ट करने के बाद इसको ओपन हो जाने देते हैं। तो इसमें भी थोड़ा सा टाइम लगेगा, बट कोई प्रॉब्लम नहीं, हम वेट कर लेंगे। और वीडियो को लास्ट तक देखना तभी आपको समझ में आएगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हो जैसे ही आपने वो सिलेक्ट किया तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल गए। अब यहाँ पर आपको क्या फोर्थ नंबर पर अपलोड्स पर चले जाना है। चलो मैं अपलोड्स वाले पर चले जाता हूँ। अब उसके बाद यहाँ पर अपलोड मीडिया पर चले जाना है। अपलोड मीडिया पर जाने के बाद जो अभी आपने सेव की थी इमेज, उसको यहाँ पर जो हमने पिक्सल लैब से बनाया था उसको हमें यहाँ पर ले आना है। तो चलिए मैं इसको यहाँ पर ले आता हूँ। तो थोड़ा सा वेट कीजिए। यहाँ पर देख सकते हो मैंने उसको यहाँ पर ले आया है। तो अब इसको हम कर लेते हैं क्लिक। इस पर जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो ये यहाँ पर देख सकते हो आ गई है। अब हम इसको साइज़ इसका यहाँ पर हम सेट कर लेंगे। तो चलो देख सकते हो मैंने इसको साइज़ को भी सेट कर लिया है। अब यहाँ पर क्या करना है, प्लस वाले आइकन पर हमें क्लिक करना है और यहाँ पर टेक्स्ट पर चले जाना है। टेक्स्ट पर जाने के बाद हमको क्या अपना टेक्स्ट लिखना है, तो हम यहाँ पर टेक्स्ट लिख लेते हैं। अब आपको जिस भी फॉन्ट में चाहिए वो आप ले लेना। अब यहाँ पर लिख लेना, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ how to create. अब इसको how to create लिखेंगे। अब उसके बाद मैं इसका साइज़ थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ। अब साइज़ बड़ा करने के बाद यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ से आप फॉन्ट का साइज़, फॉन्ट का कलर, फॉन्ट का फॉर्मेट चेंज कर सकते हो। तो मैं इसको थोड़ा सा बोल्ड कर लेता हूँ। बोल्ड करने के बाद यहाँ पर इफ़ेक्ट्स, इफ़ेक्ट्स पर जाने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो बैकग्राउंड, बैकग्राउंड पर जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो मैं इस स्प्रेड को जैसे ही बढ़ाऊंगा तो ये बड़ा होगा और इसको कम करूँगा तो कम होगा। तो ये अपने हिसाब से आप एडजस्ट कर लेना और ये करोगे तो इससे राउंडनेस आएगी। और यहाँ पर आप देख सकते हो, तो इसको मैं अपने हिसाब से कर लेता हूँ और आप भी अपने हिसाब से कर लेना। तो चलो मैंने अभी इसको इतना कर लिया है, तो इसको मैं यहाँ पर सेट कर लेता हूँ। अब इसको अगर आप सही तरीके से सेट नहीं हो रहा तो आप इस न्यूज वाले ऑप्शन पर जाकर इसके ऊपर या फिर नीचे कहीं भी कर सकते हो। तो चलो मैंने इसको यहाँ पर रख लिया है। अब उसके बाद मैं एक और टेक्स्ट लिख लेता हूँ। तो इस टेक्स्ट को लिखने के बाद यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ how to create, हमने लिख दिया था। अब यहाँ पर लिख देते हैं thumbnail, how to create thumbnail on mobile. तो इस thumbnail ऑन मोबाइल को भी मैं थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ। बड़ा करने के बाद इसको भी मैं क्या करूँगा, इसको भी फॉर्मेट पर जाके इसको फॉर्मेट को थोड़ा सा बोल्ड कर देता हूँ और उसके बाद इसको इफ़ेक्ट इसमें भी लगाऊंगा। तो यहाँ पर आपको इफ़ेक्ट्स वाला ऑप्शन मिलेगा, इस पर फिर से जाकर इसका इफ़ेक्ट ऑन कर लेना है और इस पर एक बार क्लिक करने के बाद इसका जो अपने हिसाब से साइज़ राउंडनेस वगैरह कर लेना और यहाँ से आप इसका कलर भी देख चेंज कर सकते हो। तो मुझे इसका वाइट रखना है तो मैं इसका ये वाला कलर अभी वाइट वाला कलर रख लेता हूँ, ठीक है। अब इसके बाद इसको भी मैं न्यूज पर जाके थोड़ा सा साइज़ इसका ये कर लूँगा, मुझे जहाँ भी इसको सेट करना होगा तो मैं इसको सेट कर लेता हूँ। आप भी अपने हिसाब से इसको सेट कर लेना, ठीक है। How to create thumbnail on mobile आ, इसमें और भी एक और टेक्स्ट लिख देता हूँ अब नेक्स्ट लाइन। तो ऐसे करके आप लोग इसमें लाइन लिख लेना। तो चलिए मैं इसको पहले पूरा रेडी कर लेता हूँ इसी तरीके से, उसके बाद आपसे मिलता हूँ, ठीक है। तो गाइज़ यहाँ पर मैंने जो है थंबनेल को रेडी कर लिया है और I hope आपने भी थंबनेल रेडी कर लिया होगा। अभी यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने लिखा है how to create thumbnail on mobile full full Hindi tutorial, सबसे आसान तरीका, ठीक है। तो इस तरीके से आपने भी बना लिया होगा। आप बनाने के बाद क्या करना है, यहाँ पर आपको ऊपर की ओर डाउनलोड का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस डाउनलोड वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद थोड़ा सा वेट करना है, जैसे ही इस पर सेव का ऑप्शन आएगा हम इसको सेव कर लेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हो सेव का ऑप्शन हमको देखने को मिल गया है, ठीक है। तो अब मैं इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ सेव। तो अब थोड़ा सा टाइम लगेगा और ये इमेज सेव हो जाएगी। तो देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है प्रिपेयरिंग your design, तो यहाँ पर ये सेव हो रहा है। तो चलो ये सेव हो जाने देते हैं। बाकी आप देख सकते हो कितना अच्छा थंबनेल लग रहा है। तो इस तरीके से आप थंबनेल बना सकते हो। तो I hope guys आपको ये ट्यूटोरियल समझ में आ गया होगा और ये आपको बहुत अच्छा भी लगा होगा। तो चलिए गाइज इस वीडियो को यहाँ पर एंड करते हैं, और अभी तक यार लाइक नहीं किया हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर लेना, और इंस्टाग्राम लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, जाकर फॉलो कर लेना। तो चलिए गाइस इस वीडियो को यहाँ पर एंड करते हैं, मिलते हैं किसी नई और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।